हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टेंशन मेंबर्स। तो टेंशन मेंबर्स हमारे दो चीज़ें आती हैं, एक तो होती है designing question, designing of tension members, और दूसरा होता है कि how to find tensile strength of any angle given. तो हम पहले करेंगे Tensile Strength का क्वेश्चन, हम देख लेते हैं क्या क्वेश्चन है। A single unequal angle standing angle ISA 9066 mm is connected to a 10 mm gusset plate at the end with 5 number of 16 mm bolts to transfer tension. Determine the design tensile strength of, uh, angle if gusset plate is connected to 90 mm gus, uh, leg. अब बोला है कि जी जो है गेज डिस्टेंस आपको लेनी 50 और स्टील ग्रेड दे रखी है F E four one ten E two five zero. अब आपको, अ, जैसे क्वेश्चन आप देखते हो, जब आप म-, मतलब आप सामने एक डायग्राम बना लो, आपके कैसा डायग्राम होगा इसका। तो ये मैंने बना दिया एंगल, जो ये, ये जो ये गसट प्लेट हो गई हमारी, और ये कनेक्टेड बोला है नाइन्टी एम एम लेग कनेक्टेड है, तो ये ने एक लेग कनेक्ट कर दिया, और ये जो बाहर निकल रहा है ये शेडेड पोर्शन जो ये, ये बाहर हिस्सा निकल रहा है, ये हमारा हो गया सिक्सटी एम एम का। तो ये जिस तरह आप सेक्शनल व्यू देखो तो ये गसट प्लेट हो गई, ये कनेक्टेड लेग हो गया, और ये आपका आउटस्टैंडिंग लेग हो गया, और ये कनेक्टेड लेग। और एक बोल्ट आपको सेक्शन में एक ही बोल्ट दिख रहा है क्योंकि ये लाइन से ऐसे बोल्ट लगे हुए हैं, 1 2 3 4 5 बोल्ट्स गिवन है, है ना। डायमीटर बोल्ट कितना है? सिक्सटीन एम एम दे रखा है, तो डायमीटर ऑफ होल आप निकाल सकते हैं ना सिक्सटीन प्लस टू करके, तो sixteen plus two means eighteen M M. तो अब आपको देखना है कि अगर आपको Tensile Strength निकालनी है, अगर क्वेश्चन में गिवन है Tensile Strength निकालो इस एंगल के लिए, तो आपको क्या करना है, इस Tensile Strength में आपको तीन वैल्यू निकालनी है। तीन वैल्यू कौन कौन सी, एक तो होती है स्ट्रेंथ ड्यू टू Yielding के अंदर, स्ट्रेंथ ड्यू टू Rupture में, और तीसरी स्ट्रेंथ इन Block shear में। तो सबसे पहले हम निकालेंगे स्ट्रेंथ ड्यू टू Yielding के अंदर। Yielding के लिए आप पेज नंबर खोल लो, ये आपने कोड का फॉर, uh, thirty two, page number thirty two पर आपको गिवन है ये रहा strength of, uh, strength due to Yielding of gross section, ये रहा ना गिवन है ना। Tdg का फॉर्मूला क्या है, A G F Y upon gamma M O, तो है ना ये वाला। तो अब आप यही ऐसे कैसे यहाँ लिख लो, T D, T D, F Y upon gamma M O. अब यहाँ पे अब आपको स्टील टेबल से ninety sixty M M A six M M plate के लिए ए जी की वैल्यू देंगे। ए जी क्या है, gross sectional area of that section member, यहाँ कुछ भी बोल लो। तो आपको इस, इस, इसके लिए स्पेसिफिकेशन स्टील टेबल में आपको मिल जाएगी, अनइक्वल एंगल्स के अंदर अनइक्वल एंगल्स आपको मिल जाएगी इसकी स्पेसिफिकेशन, जिसका ए जी गिवन होगा eight sixty five M M square, ठीक है। अब Tdg हमारा फॉर्मूला क्या है, A G F Y upon gamma M O. A G तो हमारा आ गया स्टील टेबल से हमने निकाल लिया इस एंगल के लिए eight sixty five M M square. F I होता है टू फिफ्टी, जो हमारे क्वेश्चन में गिवन है ना, एफ ई फोर वन टेन और ई ब्रैकेट में टू फिफ्टी, वही जो ब्रैकेट में टू फिफ्टी है ना वही आपका एफ वाई होता है। तो आपने एफ वाई लिख लिया। अब eight six five multiply two fifty upon gamma M O जो होता है वो आपका पार्शियल सेफ्टी फैक्टर। अगर आपको ये नहीं मालूम तो आप पेज नंबर थर्टी खोल के आप देख सकते हैं, पेज नंबर थर्टी पे गामा एम ओ की वैल्यू लिखी वन पॉइंट वन जीरो, ठीक है। अब आपने ये वैल्यू डाल के आंसर निकाला one ninety six point five nine. अब आपको ये वैल्यू लिख लेनी है ऐसे मार्क करके। अब सेकंड आप निकालेंगे स्ट्रेंथ ड्यू टू Rupture के अंदर। Rupture में अगर आप, आप निकालेंगे, फर्स्ट हमने निकाली Yielding के अंदर, अब आप निकालेंगे Rupture के अंदर। तो Rupture के लिए आप पेज नंबर खोलो थर्टी थ्री, क्लॉज नंबर ये रहा six point three point three single angle के लिए रप्चर स्ट्रेंथ दे रखी T D N is to point nine A N C F U upon gamma M L plus beta A G O F I upon gamma M O जिसमें बीटा की वैल्यू ये लिखी हुई है one point four minus zero point zero seven six W upon T F I upon F U B S upon L S should be less than equal to F I gamma F U gamma M O upon F I gamma M L should be greater than equal to point seven. ये कंडीशन दे रखी है, आपको सेटिस्फाई करनी है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या अननोन है वो निकालना है, ठीक है। तो अननोन हमारे पास दो ही चीज़ें उस फॉर्मूले के अंदर, अननोन हमारे पास ए जी ओ और ए एन सी है। तो ए एन सी और ए जी ओ क्या होता है, आपको फिर से यहाँ पे साइड में सेक्शनल व्यू इसका बना लेना है। ये गसेट प्लेट कनेक्टेड है और ये आपका एंगल हो गया या आउटस्टैंडिंग लेग, इसकी टोटल लेंथ कितनी है सिक्सटी है, इसकी टोटल लेंथ हमारे पास नाइन्टी। तो ए जी ओ मीन्स जी मतलब Gross, और Gross का मतलब कि आपको अगर बोल्ट होल बीच में आ रहा है तो वो माइनस नहीं करना है, मतलब पूरा लेंथ लेनी है आपको, तो माइनस नहीं करना है। तो gross area of outstanding, O मतलब आउटस्टैंडिंग लेग, तो आउटस्टैंडिंग लेग के लिए आपका Gross एरिया कितना होगा, या आउटस्टैंडिंग लेग हो गया, तो इसकी टोटल लेंथ कितनी है सिक्सटी। अब आपको इसमें एक चीज़ का ही ध्यान रखना है कि ये टोटल लेंथ हम नहीं लेते, हमेशा ये टोटल लेंथ से थोड़ा कम लेते हैं, कितना इसके मिड से लेते हैं, मतलब जो हमारा कनेक्टेड लेग है उसके मिड से लेके इस, इस पूरा इसकी यहाँ तक लेंथ लेते हैं, मतलब मिड से लेते हैं। तो मिड तो मतलब इसका आधा हुआ, ये सिक्स एम एम है, इसका आधा करना है हमको, तो थ्री हुआ, तो ये माइनस करना है सिक्सटी में से ये थोड़ा सा माइनस करके हमको एरिया लेते हैं ए जी ओ, है ना। तो Gross क्या हुआ sixty minus six by two, क्योंकि ये बीच से लेते हैं, मल्टीप्लाई सिक्स मल्टीप्लाई थिकनेस, तो ये लेंथ इंटू थिकनेस हो गया एरिया आपका, तो थ्री फोर्टी टू। अब वैसे ही आप आ जाओ ए एन सी के ऊपर, A N C means net, N मतलब नेट और सी कनेक्टेड लेग, तो कनेक्टेड लेग हमारा नाइन्टी वाला है, और एन मतलब नेट, नेट का मतलब अगर बोल्ट होल भी है तो वो माइनस आपको करना पड़ेगा जितने बोल्ट होल आ रहे हैं। तो देख लेते हैं जैसे कि टोटल है हमारी टोटल कितनी लेंथ है एन कनेक्टेड लेग की नाइन्टी। अब नाइन्टी में से आप, मैंने आपको बताया कि ये इसके आधे पे लेते हैं, मतलब इसके एच से लेके थोड़ा कम लेते हैं, तो कितना लेंगे, इस ये कनेक्ट आउटस्टैंडिंग लेग हुआ, इसके हाफ डिस्टेंस से लेके उसके पूरा एंडिंग तक, तो इसकी हाफ डिस्टेंस कितनी हुई, ये भी सिक्स एम एम थिकनेस है, तो उसका सिक्स का आधा कितना हुआ, तो थ्री सिक्स बाई टू, तो वही ninety minus six by two. और आपको बोल्ट होल भी माइनस करना है इसके अंदर, क्योंकि ये नेट एरिया है, Gross में नहीं करते और नेट में करते हैं, तो नेट का माइनस किया, कितना बोल्ट होल आ रहा है, एक ही बोल्ट होल आ रहा है तो एटीन। अगर मान लो बाई चांस दो आते हैं तो कितना होता है, टू इंटू एटीन हो जाता, वैसे ही तो यहाँ पे एटीन है तो माइनस एटीन, तो फोर एंड फोर आया। आपको सिंपली इसमें कुछ भी नहीं ध्यान रखना, अगर ए एन सी और ए जी ओ पूछा है तो आपको कुछ नहीं, मतलब Gross है तो माइनस सिक्सटी अपॉन जो थिकनेस है उसका आधा माइनस कर दो, और नेट एरिया में क्या हो जाए, कनेक्टेड लेग है तो उसका थिकनेस का आधा माइनस किया और नेट माइनस किया, मतलब जो बोल्ट होल जितने बोल्ट होल आ रहे हैं उतना माइनस किया तो माइनस एटीन, तो फोर वन वन फोर आ गया आपका। अब आपको देखना है कि डायमीटर सिक्सटीन एम एम है तो डायमीटर ऑफ होल कितना हुआ, sixteen by two plus sixteen plus तो एटीन एम एम। हम कुछ भी नहीं करना है, डायमीटर उनका इसका निकालने के लिए प्लस टू कर देते तो एटीन एम एम है ना। और आपको अब इसमें बीटा, अब आपने निकाल ली ए जी और एन सी, तो अब आपको निकालनी बीटा की वैल्यू। अब बीटा की वैल्यू इतना बड़ा दे रखा है जिसमें डब्ल्यू है, एफ आई ए डब्ल्यू है, B S L S C है, ये क्या है, ये सब चीज़ें देखने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि आपको I S code में आपने पढ़ा था कि मिनिमम पिच डिस्टेंस की दिया हुआ है टू पॉइंट फाइव डी। मैं बार बार आपको बताऊंगा नहीं, पर आप ये रट लो कि टू पॉइंट फाइव डी होता है पिच डिस्टेंस मिनिमम और वन पॉइंट फाइव डी होता है आपका एच डिस्टेंस मिनिमम। तो two point five one sixteen हुआ डी, तो फोर्टी आएगा अप्रोक्सीमेट। आप फिफ्टी लो, इसको बढ़ा के लेना आपको। वन पॉइंट फाइव डी हो है तो वन पॉइंट फाइव एटीन मतलब ट्वेंटी सेवन, तो थर्टी ले लो। मतलब पिच आपकी आ गई फिफ्टी, एज थर्टी और गेज फिफ्टी दे ही रखी क्वेश्चन में। तो अब आप पिच और गेज इसमें कैसे देखेंगे, तो मैंने बताया कि जिस तरफ फोर्स लग रहा है, मान लो फोर्स इस तरफ है, तो फोर्स के अलोंग जो डिस्टेंस होती है बोल्ट होल से बोल्ट होल, वो होती है आपकी पिच डिस्टेंस। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक होगी एक पिच, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक होगी दूसरी पिच, तीसरी पिच हो रही है चौथी पिच। और फोर्स के जो परपेंडिकुलर मेजर करते हैं बोल्ट होल से बोल्ट होल, वो होती है हमारी गेज। लेकिन इस क्वेश्चन में एक ही लाइन के अलोंग बोल्ट्स आपके गिवन है और ऐसा कोई बोल्ट परपेंडिकुलर में कोई दूसरा बोल्ट है ही नहीं, तो आपकी गेज डिस्टेंस क्या होती है, जो आपकी ये बोल्ट होल है उससे लेके जो आपका कनेक्टेड जो आउटस्टैंडिंग लेंगे ना उसके एंडिंग तक। मीन्स अगर आप इसमें देखें इस क्वेश्चन में तो आ, ये ये हो गई, जैसे कि गेज डिस्टेंस क्या हुई, यहाँ इस बोल्ट होल के से लेके इसकी एंडिंग तक, इसकी एंडिंग यहाँ हो रही है, तो ये ये आपकी गेज डिस्टेंस हो गई, ठीक है। अब कुछ लोग गलती क्या कर बैठते हैं कि गेज डिस्टेंस इसके ऊपर का समझ लेते हैं, मतलब जहाँ आउटस्टैंडिंग लेंगे उसके अपोजिट में गेज डिस्टेंस, मतलब इसको ले लेते हैं गेज डिस्टेंस। ये गेज डिस्टेंस आपकी नहीं होती है, ध्यान रखना ना। और गेज डिस्टेंस कहाँ आती है, बोल्ट होल से लेके जो कनेक्ट जो आउटस्टैंडिंग लेके उसकी एच तक, है ना। और अब हम देखते हैं ये डब्ल्यू आई के इक्वल भी होती है, डब्ल्यू आई, ठीक है। अब हम पेज नंबर हमारा खोल लेते हैं थर्टी थ्री, थर्टी थ्री पे हमारी गिवन है कि ये आ, बी आ, ये क्या होता है, बी एस क्या होता है, डब्ल्यू क्या होता है। डब्ल्यू मतलब outstanding leg width, B S shear leg width given है, तो हमको बी एस और वही निकालना है। अब बी एस का फॉर्मूला आपके पास गिवन है, वहीं पे कोड ये इसमें लिखा हुआ है रहा, बी एस बराबर W plus W I N minus T. अब डब्ल्यू पूरा दे रखा, आउटस्टैंडिंग लेग जो विथ होती है वो डब्ल्यू होती है और लेंथ होती है ये, और ये होती है डब्ल्यू आई, है ना। तो अब डब्ल्यू आई अब डब्ल्यू आई इस डब्ल्यू दोनों क्वेश्चन में देख लेते हैं हम। डब्ल्यू क्या होता है, मैंने बताया आउटस्टैंडिंग लेग है ना, उसकी जो टोटल लेंथ है वही डब्ल्यू है आपकी। जैसा आउटस्टैंडिंग लेग है कितनी है सिक्सटी, तो वही डब्ल्यू हो गया आपका। और डब्ल्यू आई क्या होता है, वो सेम होती है गेज डिस्टेंस के। मैंने बताया ना गेज डिस्टेंस बोल्ट होल से लेकर नीचे तक इसके कनेक्ट आउटस्टैंडिंग लेग के या एज तक की दूरी, तो वही होती है आपकी डब्ल्यू आई, है ना। बोल्ट होल से यहाँ तक की गेज होती है और वही डब्ल्यू आई होती है, और आउटस्टैंडिंग लेग की डब्ल्यू। आपको कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। तो डब्ल्यू मैंने बताया जो आउटस्टैंडिंग लेग है वो सिक्सटी हो गया, और डब्ल्यू आई गेज डिस्टेंस ही हमारी बोल्ट होल से लेके एज तो है ना, तो फिफ्टी और माइनस थिकनेस करना सिक्स, तो फोर हंड्रेड फोर आ गया, है ना। अब ये तीनों वैल्यू हमारे पास आ गई, देखो डब्ल्यू आई और जी इक्वल है, हर केस के अंदर डब्ल्यू आई और जी इक्वल ही होंगे आपके, ये ध्यान रखना आपका, है ना।
तो अब आपका थिकनेस आ गई। अब एल सी क्या होता है? एल सी होता है length of end connection. End connection means कि जो फर्स्ट बोल्ट होल है और सेकंड बोल्ट होल है, फर्स्ट और लास्ट, सॉरी फर्स्ट और लास्ट के बीच की जितनी डिस्टेंस है ना अलॉन्ग द फोर्स, वो होती है आपकी एल सी एंड कनेक्शन। तो आप देखो इस यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये पूरी एल सी हो गई। तो आप देखो इसके अंदर कितनी पिच आ रही है, डिस्टेंस निकालने के लिए एक पिच आई, फिर ये दूसरी पिच आई, आई ना पिच बोल्ट होल से बोल्ट होल जो एडजेसेंट है तो पी हो गई, एक पी हो गई, दूसरी हो गई, तीसरी हो गई, चौथी हो गई, मतलब कुल मिला के चार पी आ रही है। तो फोर मल्टीप्लाई कर दो एल सी, एल सी क्या होगा, four multiply by four pitch, हम आ रहे हैं ना फोर मल्टीप्लाई बाय पिच, तो फोर पिच हमारे, अ, हो रही है, तो एल सी की वैल्यू क्या आई फोर इंटू पी। या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, ये फिफ्टी है तो ये fifty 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 two hundred ऐसा समझ लो, या फिर फोर टाइम्स पी कर दो तो फोर इंटू फिफ्टी है टू हंड्रेड एम एम। अब आपकी एफ, एफ आई तो मालूम ही है टू फिफ्टी और एफ यू आप फोर हंड्रेड टेन है, तो ये आपकी आ गई बीटा की वैल्यू। आप इसमें वैल्यू डालेंगे sixty, W upon T sixty upon T two fifty upon four hundred ten, ये से करके सारी वैल्यू डालोगे और आप आंसर निकालोगे ना, बीटा वन पॉइंट वन फाइव आएगा ये, और बीच वाली इसका आएगा फोर वन, इसका आएगा वन पॉइंट फोर फोर और इसका आएगा पॉइंट सेवन। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो आपकी बीटा की वैल्यू जो फर्स्ट वाली है वो लेनी है आपको, तो बीटा की वैल्यू आई one point one five, condition satisfied. अगर नहीं आती है तो बीच वाली वैल्यू लेनी है, तो कंडीशन सेटिस्फाई इसलिए वाली। अब Tdn के अंदर ये फॉर्मूला के अंदर आप वैल्यू डाल देंगे, सारी सारी वैल्यू डालने पर आंसर आपका Tdn का रप्चर के अंदर स्ट्रेंथ आएगी ये two thirty four point three nine. अब आपको निकालनी लास्ट ब्लॉक शीयर के अंदर। अब ब्लॉक शीयर में आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ब्लॉक शीयर के अंदर दो प्लेन्स होते हैं, एक होता है आपका शीयर प्लेन में फेल होना और एक होता है टेंशन में फेल होना। अब मान लो ये आपकी प्लेट है और ये आपका आउटस्टैंडिंग लेग है, मैंने बताया, और यहाँ से यहाँ तक ये होती गेज, ये भी मालूम है आपको। और आपको देखना है कि इसमें शीयर प्लेन कौन सा और टेंशन प्लेन कौन सा। शीयर प्लेन वो होता है बोल्ट होल के अलोंग, मतलब सॉरी जो फोर्स लग रहा है उसके अलोंग ये हो गया, अलोंग ये हो गया शीयर प्लेन, और ये जो इसका ये होता है ना परपेंडिकुलर होता है टेंशन प्लेन, और वो एच तक लेना है। और टेंशन प्लेन कहाँ का होता है, मतलब ये वाला पार्ट जो वो फेल होने वाला है, मतलब ये वाला पार्ट टूट के अलग होने वाला है। जैसे ये है फोर्स है तो इसके फर्स्ट बोल्ट होल से आप स्टार्ट करो और लास्ट तक जाओ, ये हो गया आपकी शीयर में और ये आपका आएगा टेंशन में, और ये पूरा टूट टूट जाएगा। अब वैसे अगर सेकंड केस में एग्जांपल के लिए ले लूँ, अगर ये है मान लो फोर बोल्ट्स लग रहे हैं, इसमें एक ही बोल्ट एक ही लाइन में लग रहा था, इसमें फोर लग रहे हैं, तो देखो मैंने बताया कि फेल किस तरफ से होता है, इसकी एज की तरफ से, जहाँ आउटस्टैंडिंग लेगे वहाँ पे नहीं, उसकी अपोजिट तरफ, मतलब यहाँ से कहीं फेल होगा। और मैंने बताया जहाँ से फोर्स लग रहा है उसके थोड़ी डिस्टेंस छोड़ो, और जहाँ से बोल्ट और स्टार्ट हो रहा है ना फोर्स के जहाँ लग रहा है उसके फर्स्ट बोल्ट स्टार्ट हो रहा है, वहाँ से आपका प्लेन स्टार्ट होएगा, मतलब आपका प्लेन को ये वाला बनेगा, ये इसकी लास्ट तक, और ये आपको हिस्सा छोड़ना है और यहाँ तक ये, ये प्लेन आपका शीयर होने वाला है। और इसमें शीयर और टेंशन प्लेन कौन कौन से हुए, आपका शीयर प्लेन हुआ ये वाला जो अलॉन्ग द फोर्स है ये वाला, और टेंशन प्लेन हुआ ये परपेंडिकुलर जो फोर्स के परपेंडिकुलर। आप क्वेश्चन करो उसमें मालूम पड़ जाएगी आपको। Tdb में दो वैल्यू लिखी होंगी, A V G F I upon root three gamma M O point nine A T N F U upon gamma M L, यही आपका गिवन है वैल्यू। यहाँ पे देखो स्ट्रेंथ में thirty page number Tdb दो वैल्यू गिवन है, इसमें दो लीस्ट आती है वो हम कंसिडर करते हैं। तो आप देखो A V G A V N क्या क्या है वो देख लेना हमने। A V G means Area of, uh, gross, area gross, A और जी का मतलब समझ गए, एरिया और Gross, Gross मतलब बोल्ट होल माइनस नहीं करना, और वी मतलब शियर वाला। तो शियर प्लेन मैंने बताया ये वाला है, तो शियर में हमारा केस ही यही वाला है ना, तो शियर प्लेन कौन सा, ये वाला, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो अब इसको मैं अगर, अ, ऐसे करूँ, अगर मैं ऐसे बताऊँ एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, अगर मैं ऐसे बताऊँ ऐसा कुछ, तो ये हमारा शियर प्लेन हुआ टोटल। तो आपको ये डिस्टेंस लेनी है और थिकनेस से मल्टीप्लाई करना है, तो ये टोटल डिस्टेंस कितनी होगी, अब आपको यहाँ से लेनी है, है ना। तो ई एक इस एच डिस्टेंस है, ये हमारी एच डिस्टेंस होती है ना, बोल्ट होल से एच की डिस्टेंस एच हो गई, तो एक एज आ रही है और एक पिच आ रही है, दो पिच, तीन पिच और चार पिच, तो चार पिच आ रही है हमारी, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्टेंस कितनी, ई प्लस फोर पी, तो E plus four P multiply by T, T क्या थिकनेस, तो ई प्लस फोर पी मतलब thirty plus four into fifty multiply six, तो वन थ्री एट जीरो। अब ए वी जी तो Gross हुआ आपका, अगर ए वी एन है तो आपको सिंपली सिंपली कुछ भी नहीं करना है, जितने बोल्ट होल आ रहे हैं उतना माइनस कर देना है। जैसे कि ई तो आपने ले लिया, यहाँ से स्टार्ट करो, ई आया एक, एक पी, एक पी, एक पी, एक पी, चार पी हो गया, ई प्लस फोर पी तो हो गया, लेकिन बोल्ट होल भी माइनस करने क्योंकि नेट है, तो नेट कितना होगा, एक बोल्ट होल आया, दो आए, तीन आए, चार आए और पांचवा जो है वो आधा आया है ना, एक दो तीन चार आठ, पांचवा आधा आया, तो फोर पॉइंट फाइव हो गया ना, तो four point five D O minus करना है, मल्टीप्लाई बाई टी, तो thirty plus four into fifty minus four point five by eighteen, तो ये आ गया into six eight ninety four. और आप ए टी जी, अब आ जाते हैं टेंशन में, आप अपने शियर का तो निकाल लिया, शियर का यहाँ से लेके यहाँ तक होता है। अब टेंशन वाला प्लेन कौन सा, ये वाला, और यहाँ तक, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब एच से लेके जो आउटस्टैंडिंग लेके अपोजिट वाला है वहाँ से लेके वो पहला बोल्ट होल है ना, है ना, तो ये टेंशन प्लेन हुआ, तो यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्टेंस कितनी हुई, ये गेज है, तो अगर टोटल में से मैं गेज माइनस कर दूँ तो आ जाएगा ये वाली, है ना, ये टोटल की वैल्यू कितनी है हमारे पास नाइन्टी, और ये गेज ये वाली है, तो नाइन, गेज नाइन्टी में से गेज घटा दो तो ये वाली आ जाएगी, तो नाइन्टी में से गेज घटाना कुछ भी नहीं करना। ए टी जी मतलब टेंशन वाला Gross एरिया, तो टेंशन वाला Gross एरिया मतलब बोल्ट होल माइनस नहीं करना है, तो ninety minus G simply simply multiply by T, ninety minus fifty into six two forty, ठीक है। अब ए टी एन वही टेंशन का, अ, नेट एरिया, मतलब नेट मतलब बोल्ट होल माइनस करना है, तो मतलब इसी वाले में कितने बोल्ट होल आ रहे हैं, देखो आप इस वाले में कितने बोल्ट होल आ रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक आया, कितने बोल्ट होल कंसिडर हुए, इसकी मिडिल तक है ना, आधा बोल्ट ही कंसिडर हो रहा है। इसमें क्या है, एक दो तीन चार और पांचवा जो आधा हो रहा था, इसमें क्या हो रहा है कि सिर्फ आधा ही कंसिडर हो रहा है, क्योंकि यहाँ से हम यहाँ आ रहे हैं तो ये आधा ही बोल्ट होल कंसिडर हो रहा है, तो आधा ही माइनस करना है हमको। तो मतलब ई नाइन्टी माइनस जी तो कर दिया, डिस्टेंस आ गई, क्योंकि हमारा ये जी है और ये पूरा यहाँ से लेना, तो नाइन्टी माइनस जी। लोग क्या गलती करते हैं कि ये वाली ले बैठते हैं, अपने जी में मल्टीप्लाई कर देते, जी इंटू टी कर देते, लेकिन जी इंटू टी नहीं होता, वो अपोजिट में होता है, इसलिए ये है ना। तो नाइन्टी माइनस जी किया, minus point five D O जो हमारा आधा बोल्ट होला है उसका ninety minus fifty minus point five eighteen, तो ये मल्टीप्लाई सिक्स वन एटी सिक्स आया। अब आपका टी डी में मैं दोनों वैल्यू डाल दो, फर्स्ट इक्वेशन मैंने मानी इसको और इसको सेकंड मानी, दोनों में इक्वेशन डालने पर आपकी ये आएगी value two hundred six point five one, और दूसरे में आपकी वैल्यू डालने पे ये आएगी वैल्यू, दूसरी में दो वैल्यू आएंगे Tdb में two thirty five point nine eight. अब आपको देखना है इन दोनों में से लीस्ट कौन सी है। अब देखो ये two hundred six point five one है और ये वाली कितनी है टू थर्टी फाइव तो ये वाली तो कैंसिल हो रही है वैसे ही, मतलब इसको तो डिलीट मार दो आप, है ना। तो आपकी value T D B block shear में तो ये आ रही इफेक्टिव वैल्यू, है ना। अब आपको क्या करना है, Design Tensile Strength निकालना। आपने तीन वैल्यू निकाल ली, फर्स्ट सेकंड शीयर में आपने निकाली Yielding के अंदर, आपने निकाली रप्चर के अंदर, आपने निकाली Block shear के अंदर, ठीक है। अभी तीनों वैल्यू में लीस्ट लेनी है आपको, तो इस Block shear में दिया कंसिडर, तो तीनों वैल्यू में लीस्ट कौन सी है आपको, ये वाली दिख रही लीस्ट, मतलब ये आपकी हुई डिटरमाइन टेंसाइल, मतलब design tensile strength of angle. तो आपकी जो इन तीनों में लीस्ट आ रही है, यही होता है इन क्वेश्चंस में, जो लीस्ट आ रही वैल्यू वो आपकी Tensile Strength Of Angle हुई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, और आ, अगली वीडियो में हम देख लेंगे design, designing of tension member कैसे करते हैं। अगर, आ, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना, और तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में ना। Thank you.